हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबों का icd classes में। आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं जो आपका जागीरदारी टर्म, जो आपका ज़मींदारी टर्म, जो आपका Ryotwari टर्म और Mahalwari टर्म। ये जो स्पेशली ये जो दोनों है जागीरदारी और ज़मींदारी, एक जैसा सुनाई देता है ये जो टर्म, इन सबको जानेंगे। इसमें बहुत माइन्यूट डिफरेंस रहता है, इन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या क्या अलग, कैसे अलग होता है जागीरदारी, ज़मींदारी, Ryotwari और Mahalwari, ताकि आपको कभी भी कोई भी एग्जाम में आ जाए तो कभी आपको कोई कोई दिक्कत ना हो जाए इसको लेके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास। और दोस्तों अगर आप लोग सबसे पहले इस चैनल में न्यू है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं ऐसे ही स्टडी से रिलेटेड वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहूँगा। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो देखिए आज मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाने वाला हूँ, अगर डिटेल में लेना होगा तो आप लोग कमेंट कर सकते हो कि डिटेल में ले ले, तो मैं उसमें अलग से डिटेल में हर एक का ले लूँगा। लेकिन आज हम लोग बस डिफरेंस देखने वाले हैं कि इन सब के बीच में डिफरेंसेस क्या है, चारों के बीच में डिफरेंस। ये काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग टर्म है और बहुत छोटा छोटा माइन्यूट आपका डिफरेंस है। तो आप अलग से बोलोगे तो अलग से ले लेंगे, उसका पूरा हिस्ट्री कैप्चर कर लेंगे, पूरा उसका जो आपका जब से चला आ रहा है, क्या क्या चेंजेज हुए, क्या क्या कानून वगैरह बने, उन सबसे रिलेटेड चीज़ों को भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास। तो सबसे पहले जागीरदारी, ये सब अगर आप जागीरदारी, ज़मींदारी, Ryotwari और Mahalwari देखें ना, तो ये सब अपने नाम से ही अपना काम को स्पेशलाइज्ड कर देता है। जागीरदारी, जागीर का मतलब क्या होता है? holding land, ठीक है। जागीर मतलब क्या हो रहा है, आपका एक पीस ऑफ लैंड होता है तो उसी को होल्ड कर रहा है, तो क्या हो गया जागीरदारी। फिर ज़मींदारी क्या आ रहा है, ज़मीन को होल्ड कर रहा है, ज़मींदारी हो गया। Ryotwari, रयोत किसको कहते हैं? रयोत हम लोग cultivator के लिए या फिर पीजन के लिए यूज़ करते हैं। Mahalwari, Mahalwari की बात करें तो महल क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट को बोलते हैं, या फिर कोई कलेक्शन ऑफ पीपल जहाँ पर रहते हैं, है ना, तो उसी को महल लेते हैं। डिस्ट्रिक्ट हो गया, एक स्टेट हो गया, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, महल बोलते हैं। और वहीं पर जो आपका टैक्सेशन सिस्टम है उसको Mahalwari System कह देंगे। तो ये बेसिकली ये आपका क्या है, जागीरदारी, ज़मींदारी, Ryotwari और Mahalwari, ये आपका टैक्सेशन सिस्टम है, revanue system है जो हमारे हिस्ट्री में रह चुका है। तो देखिए जो आपका जागीरदारी जो सिस्टम है ना, वो आपका मुगल समय से चला आ रहा है। मुगल समय से पहले ये बलबन के टाइम में भी था, है ना। तो और जो बाकी ये तीन है, ये तीनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि what were the revenue system of at the time of Britishers, तो ये तीनों आपका ब्रिटिश टाइम में है, जमींदार, Ryotwari और Mahalwari, कई बार एग्जाम में आता है। ये तीनों ब्रिटिशर्स लोगों का आपका क्या था, revanue system था। जबकि ये जो जागीरदारी था ये आपका कौन सा सिस्टम था, मुगलों के द्वारा इसको अप्लाई किया गया था। बेसिकली ये जो जागीरदारी था ना, वो मुगल के टाइम पे ज़्यादा डेवलप हुआ था। तो चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इसका। जागीरदारी आपको जो holding a piece of land hold कर रहा है, ज़मींदारी ज़मीन होल्ड कर रहा है, Ryotwari आपका किसी पीजेंट से रिलेटेड होगा, और Mahalwari एक स्टेट से, एक डिस्ट्रिक्ट से ये रिलेटेड होगा। तो देखिए जो आपका जागीरदारी का सिस्टम था वो कब आया था, मुस्लिम टाइम पे आया था। ज़मींदारी आया था आपका कब, British गवर्नमेंट लेके लाया था।
और Ryotwari आपका कब आया था? ब्रिटिश ही लेकर आया था 1880 में, Thomas Munro थे वो लेके आए थे। हम लोग जब इसको आप डिटेल में पढ़ेंगे तब इसके बारे में डिस्कस करेंगे पूरा। फिर उसके बाद Mahalwari आपका आया था 1822 ईस्वी में। अब हम लोग समझते हैं इसमें होता क्या है, ठीक। तो देखिए जो Jagirdari System क्या होता है ना कि जब राजा किंग, जब उस टाइम का जो किंग था वो अपने वर्कर्स को जो भी उसके यहाँ काम करते थे उनको सैलरी के बजाय जो कैश सैलरी रहता था ना वो ना देकर एक लैंड अलॉट कर देता था, है ना, एक ज़मीन दे देता था, एक जगह दे देता था और बोलता था कि यहाँ से जो भी रिवेन्यू कलेक्ट होगा वही तुम्हारा सैलरी होगा। Feudal Landloards को दे देता था वो क्या ज़मीन। और यहाँ पर देखिए होता क्या था ना उस समय मोस्टली आपका एडमिनिस्ट्रेशन पावर भी लगभग लगभग फ्यूडलिज्म जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग डिस्कस करेंगे कि उस समय कैसे एडमिनिस्ट्रेशन पावर आ गया था, जुडिशरी पावर आ गया था, तो ये सब पावर उन लोगों को मिल गया था। ऑटोमेटिकली मिला नहीं था, राजा नहीं दिया था, मगर वो उन्होंने धीरे धीरे खुद को जो फेडरलिज्म था ना वो डेवलप होने लग गया था, तो उन्होंने रखना स्टार्ट कर दिया था। तो जागीरदारी में आपका क्या हो रहा है, राजा किंग है अपने वर्कर को वर्कर्स को अपने काम करने वाले, जैसे सेनापति हुआ, फिर और भी जो राज दरबार में जो लोग बड़े बड़े अधिकारी रहते थे उनको सैलरी ना देकर, कैश सैलरी ना देकर, मतलब पैसा कैश में सैलरी ना देकर वो एक ज़मीन अलॉट कर देता था और बोलता था यहाँ से जो रेवेन्यू आएगा वही आपकी क्या हो गई, सैलरी होगी। लेकिन देखिए यहाँ पर जो जागीरदार रहते थे, not a owner of land, land के वो ऑनर नहीं रहते थे, है ना। ऐसा नहीं कि एक बार किसी को जागीरदारी मिल गई है तो उसका जो बेटा रहेगा, उसका जो आगे वाला जनरेशन रहेगा वो भी उस ज़मीन का यूज़ कर सके, उससे रिवेन्यू ले सके, नहीं, ऐसा नहीं था। उनको ऑनर नहीं था, जागीरदार को ऑनर नहीं होता था, उसके जो है जनरेशन, नेक्स्ट जनरेशन को ये ऑनर नहीं होता था कि ये ज़मीन उसका रहे, मतलब कि परमानेंट ऑनर नहीं था। जो भी जागीरदार होता था वो उसको बस राजा क्या देता था, सैलरी के तौर पे देता था। और जैसे काम ख़त्म हो जाता था, अगर वो वर्कर काम करना छोड़ देता था तो राजा वो ज़मीन को वापस अपने अधिकार में ले लेता था। लेकिन बाद में फ्यूडलिज्म आया, क्या क्या हुआ वो बात का बात है, लेकिन जो आपका जागीरदारी का जो सिस्टम है वो कुछ ऐसा था। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं ज़मींदारी का। ज़मीन क्या कर रहा है, ये ज़मीन होल्ड कर रहा है। इसको लाया था ब्रिटिशर्स ने लेके लाया था। और इसमें भी क्या होता है, land allotted to revenue farmers, revenue farmers को दिया जाता है। तो देखिए ब्रिटिश सिस्टम में ना आपका क्या बन गया था ना, ये क्या ट्रायंगल टाइप का बेस बन गया था। यहाँ पर आपके होते थे ब्रिटिशर्स होते थे टॉप में, यहाँ पर आपको होते थे रिवेन्यू फार्मर होते थे, और नीचे में क्या होते थे, पीजेंट होते थे। तो क्या करते हैं, ब्रिटिशर्स ने अपना लैंड दे दिया था किसको, लैंड प्रोवाइड करा दिया था, अलॉट कर दिया था रिवेन्यू फार्मर्स को, और रिवेन्यू फार्मर्स उसी लैंड को दे दिया करते थे किसको, पीजेंट को या फिर वर्कर्स को, और वर्कर वहाँ पर काम करते थे और वो पैसा देते थे किसको, फार्मर को रेवेन्यू फार्मर्स को देते थे और फार्मर्स अपना टैक्सेस किसको दे देते थे, जमींदार को दे देते, मतलब ब्रिटिशर्स को अपना टैक्सेस दे देते थे। लेकिन देखिए Zamindari System में ना आपका टैक्सेशन काफ़ी ज़्यादा हाई था, टेन बाई इलेवन था वहाँ उस समय का टैक्सेशन। ओके, आप समझ सकते हैं, मतलब कि जितना भी आपका हंड्रेड परसेंट की बात करें तो एट्टी नाइन परसेंट आपका जो रेवेन्यू रहता था वो ब्रिटिशर्स को देना पड़ता था। और इसमें देखिए recognised owner of the land होते थे, ये जो ज़मींदार थे वो ज़मींदारी को जो होल्ड करते थे वो उनको ज़मींदार कहा जाता है। उसी तरह जागीरदारी को जो होल्ड करते हैं उसको जागीरदार कहा जाता है। सिंपल है। तो ज़मींदार जो होल्ड करते थे ना, तो उनके साथ कंडीशन ये था ना कि उनको काफ़ी दिक्कत का सामना भी करना पड़ता था। क्यों? क्योंकि वो तो ऑनर तो थे लैंड के, लेकिन वो अपने मर्जी से कुछ चीज़ों को नहीं कर सकते थे। क्यों नहीं कर सकते थे? लैंड के ऑनर होने के बावजूद अगर वो कभी जो एक फ़िक्स रेट रहता था, इन लोगों का एक फ़िक्स रेट रहता था कि आपको इतने साल में इतने देना है, इतने साल तक इतने देना है, ऐसा नहीं कि हर महीना बढ़ा दिया, ऐसा नहीं कुछ साल फिक्स कर दिए, दस साल बीस साल आपको इतना टैक्सेस पे करना ही है, हर साल आपको इतना पे करना है, तो वही पे किया जाता था। लेकिन अगर पे नहीं करेंगे तो ज़मींदार का क्या होता था, ये owner of land तो थे, लेकिन अगर वो टैक्सेस पे नहीं करते थे तो उनका लैंड सीज कर लिया जाता था। ओके, आप समझ गए। बात करते हैं Ryotwari की, तो ये क्या होता है, पीजेंट का बात करता है, रेयोत कल्टीवेटर्स का बात करता है। ब्रिटिशर्स लेके आए थे इसको अट्ठारह सौ बीस में। इसमें बेसिकली आपका क्या होता है ना कि जो आपका revanue system रहता है, गवर्नमेंट डायरेक्ट किसे लेती है, आपकी पीजेंट से लेती है, पीजेंट्स डायरेक्ट उनको टैक्स देते हैं, है ना, इस सिस्टम में, Ryotwari System में। और इसमें जो ऑनरशिप रहता है वो पीजेंट का ही रहता है, पीजेंट का लैंड रहता है, उन्हीं का ऑनरशिप रहता है। और जो पीजेंट रहते हैं वो डायरेक्ट अपना जो रिवेन्यू रहते हैं, जो अपना टैक्सेस रहते हैं, वो डायरेक्ट किसको प्रोवाइड करती है, गवर्नमेंट को देती है। जो भी उस समय सत्ता था, British गवर्नमेंट थी, तो ब्रिटिश को प्रोवाइड किया जाता था। बात करें Mahalwari का, तो महल का मतलब आपको बता दिया मीन्स ऑफ हाउस हो जाता है, या फिर डिस्ट्रिक्ट हो जाता है, या फिर नेबरहुड क्वार्टर, मतलब कि collection of houses, collection of peoples, इसी से रिलेटेड जो आपका Mahalwari टर्म ड्राइव्ड होता है। तो देखिए Mahalwari टर्म भी आपका लाया था कौन, ब्रिटिशर्स लाया था एटीन ट्वेंटी, ट्वेंटी टू में। लेकिन इसमें क्या था, Mahalwari System में जो आपका टैक्सेस रहता था वो कलेक्शन सिस्टम कैसा होता था, इसके बाद बात करते हैं। तो जो आपका टैक्सेस कलेक्शन सिस्टम रहता था ना, वो लैंड प्रोवाइड कर दिया जाता था किसी विलेज को, किसी स्टेट को प्रोवाइड कर दिया जाता था, है ना, ग्रुप ऑफ विलेज को प्रोवाइड कर दिया जाता था, किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। और गवर्नमेंट बोल देती थी कि हाँ मैंने ये जो आपका लोकेशन है, ये आपका लैंड है, वो आपको अलॉट किया है, आपको पूरे गांव को मिलकर टैक्सेस हमको पे करने हैं, साल में इतना टैक्स आपको पे करना पड़ेगा, आप पंचायत को दे दो, सरपंच को दे दो, किसी को दे दो, और उसके थ्रू वो मेरे तक आ जाएगा। ये आप लोग गांव का जिम्मेदारी है, आप लोग कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे आप समझो, लेकिन इतना टैक्सेस मुझे यहाँ से चाहिए। तो ऐसा उस टाइम में होता था।
तो आई होप सो कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। जागीरदारी सिंपल है, जो पीस ऑफ लैंड होल्ड कर रहा है और इसके क्या मिल रहा है, ये मुगल के टाइम पे स्टार्ट हुआ था। साथ ही इसमें क्या होता था, आपको राजा अपने वर्कर्स को, जो भी अधिकारी रहते थे, ऑफिसर्स रहते थे, उनको क्या किस तौर पे देता था, आपको जागीरदारी देता था। क्यों? उसके सैलरी के रूप में। जब उसको कैश नहीं दे पाता था तो वो क्या दे देता था, जागीरदारी, जिससे उतना ही पैसा उसका सैलरी के होने उतना पैसा उसको मिल सके, वर्कर को मिल सके। Zamindari System है, ये भी क्या कर रहा है, लैंड होल्ड कर रहा है, ज़मीन होल्ड कर रहा है, British government लेके लाया था। लेकिन इसमें क्या सिस्टम था, रिवेन्यू फार्मर आते थे बीच में, जो आपका पीजेंट और आपका ब्रिटिशर्स के बीच में कौन थे, रिवेन्यू फार्मर। रिवेन्यू फार्मर वो चीज़ को दे देते थे, किसको, पीजेंट को दे देते थे। और पीजेंट जो भी उगाती थी, जो भी उसे क्या इनकम होता था, वो किसको देती थी, रिवेन्यू फार्मर्स को देती थी। और रिवेन्यू फार्मर्स टैक्सेस के तौर पे किसको दे देते थे, आपका ब्रिटिशर्स को दे देते थे। लेकिन इसमें जो आपका था, जो ऑनर होते थे कौन, ये जमींदार परमानेंट ऑनर होते थे, रिकॉग्नाइज्ड होते थे। लेकिन कुछ कंडीशन भी थे, जैसे मैंने आपको बताया कि सीज हो जाता था जब वो टैक्स नहीं पे करते थे। लेकिन वही Ryotwari बात करिए, हम लोग cultivator पीजेंट की बात कर लिए, पीजेंट की बात की इसमें ब्रिटिशर्स लेके लाए थे इसमें, तो इसमें क्या हुआ था, इंडिविजुअल आपका क्या देता था, आपको टैक्सेस देता था किसको, गवर्नमेंट को। और पीजेंट का ओनरशिप राइट था लैंड पे अपने। Mahalwari की बात करें तो स्टेट की बात करता है, डिस्ट्रिक्ट की बात करता है, ग्रुप ऑफ विलेजेस की बात करता है, ग्रुप ऑफ पीपल्स की बात करता है। इसमें एक ग्रुप ऑफ पीपल्स या विलेजर्स को आपको क्या दे दिया जाता था, अलॉट कर दिया जाता था, ज़मीन अलॉट कर दिया जाता था। और जो वहाँ ग्रुप ऑफ पीपल रहते थे उन्हीं को गवर्नमेंट को क्या देना पड़ता था, टैक्सेस देना पड़ता था। आई होप सो गाइस कि आप लोगों को अब इस टॉपिक में कभी भी कोई कन्फ्यूजन नहीं आने वाला है। मैंने बहुत ईजिली वे में आपको समझा दिया है जागीरदारी, जमींदारी, Ryotwari, Mahalwari. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कई बार इंसान बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं इसमें, जागीरदारी, जमींदारी, Ryotwari. देखिए चूंकि ये जो जागीरदारी है और जमींदारी काफ़ी सिमिलर वर्ड है, है ना, तो इसमें कन्फ्यूजन आ ही जाता है। तो bye bye guys, keep learning. और हाँ, जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार, और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए ले आया करूँगा। और बोलोगे तो ये जागीरदारी, जमींदारी, Ryotwari और Mahalwari, अगर आपको जानना है, पूरा हिस्ट्री जानना है, क्या क्या हुआ था, चीज़ें कैसे कैसे चेंज हुई, कैसे जागीरदारी आया, उस राजा के समय, बलबन के समय से स्टार्ट हुआ था, फिर खिलजी आया, फिर तो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए, फिर मुग़ल के जो टाइम था उस समय जागीरदारी कितना ज़्यादा डेवलप हुआ, फिर ज़मींदारी ब्रिटिशर्स का जो ज़मींदारी Ryotwari Mahalwari क्यों लाया था, उनका मोटिव क्या था, उसको किस चीज़ को लेकर टारगेट किया गया था, और क्यों ज़मींदारी के बाद Ryotwari आ गया फिर Mahalwari आ गया, ऐसा क्यों हुआ था, है ना। और इसमें क्या क्या परेशानी इंडियंस को झेलनी पड़ी, क्या क्या रिवेन्यू फार्मर्स को भी इसके कारण परेशानी झेलनी पड़ी, क्यों उसी के कारण आपका अट्ठारह सौ सत्तावन का क्रांति हो गया, ये भी तो हम लोग देखेंगे। देखिए हिस्ट्री को जब तक आप लोग रिलेट करके नहीं पढ़ोगे ना, मज़ा नहीं आने वाला, इसलिए रिलेट करना सीख जाओ। ओके, चलता हूँ दोस्तों, bye bye, have a nice day, keep learning.